ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है occupationaldiseases. Occupationaldiseases पे आपको सवाल बड़ा भी आता है, शॉर्ट नोट भी आता है, इन्यूमरेट भी आता है और छोटे-छोटे सवाल भी आते हैं। तो क्लास शुरू करने से पहले आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो शुरू करते हैं occupationaldiseases. सबसे पहली बात भाई कि occupationaldiseases का मतलब क्या होता है, नाम में ही उसका अर्थ छुपा है कि ऐसी बीमारियां जो आपके काम करते समय या आपके एम्प्लॉयमेंट के वक्त हों, उसको कहते हैं occupationaldiseases. ऐसी diseases which arise out during the course of employment, काम करते वक्त अगर कोई बीमारी हो जाए या काम की वजह से या उसके एनवायरनमेंट की वजह से कोई बीमारी हो जाए, उसको कहते हैं occupationaldiseases. अगली चीज़ कि भाई कितने तरह की या कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं, तो मुख्यतः सात फैक्टर्स आपको याद रखने हैं। डिजीजेस जो कि फिजिकल एजेंट्स की वजह से हों, डिजीजेस जो कि केमिकल एजेंट्स की वजह से हों, डिजीजेस जो कि बायोलॉजिकल एजेंट्स की वजह से हों, डिजीजेस जो कि साइकोलॉजिकल एजेंट्स की वजह से हों, फिर मैकेनिकल हजार्ड्स हैं, ऑक्यूपेशनल कैंसर्स हैं और ऑक्यूपेशनल डर्मेटोसिस है। तो ये सात आपको पहले याद रखना है कि physical agent, chemical agent, biological agent, psychological agent, mechanical hazard, occupational cancer, dermatosis. ये सात नाम तो पहले पता होना चाहिए क्लासिफिकेशन में। उसके बाद आता है कि भाई फिजिकल एजेंट में ऐसे कौन-कौन से एजेंट्स हैं जिनकी वजह से काम करते वक्त आपको कोई बीमारी या ऑक्यूपेशनल डिजीज हो सकती है। तो उसमें है फिजिकली, फिजिकली में कौन-कौन से होंगे, गर्मी, हीट, कोल्ड, लाइट, प्रेशर। बहुत ज़्यादा गर्मी में आपको बहुत सी बीमारियां हो सकती हैं, बहुत सारा ठंड में भी आपको बीमारियां हो सकती हैं, बहुत ज़्यादा लाइट में या बहुत कम लाइट में भी आपको कोई ऑक्यूपेशनल डिजीज़ हो सकती है। प्रेशर से रिलेटेड भी ऑक्यूपेशनल डिजीज़ होती हैं कि हाई प्रेशर में जब डाइवर्स जाते हैं तो उनमें, बहुत ज़्यादा नॉइजी एनवायरनमेंट में भी हो सकती हैं डेफनेस वगैरह। रेडिएशन से रिलेटेड डिजीज़ भी, ऐसे वर्कर्स जो रेडिएशन में काम करते हैं जैसे कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस या आयोनाइजिंग रेडिएशंस, इनमें भी ऑक्यूपेशनल डिजीज़ हो सकती हैं। मैकेनिकल फैक्टर्स में हैवी मशीनरीज वगैरह होती हैं, उनसे भी हो सकता है। इलेक्ट्रिसिटी के से रिलेटेड जो काम करते हैं उनमें भी बर्न्स वगैरह देखने मिलता है। बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन से रिलेटेड जो ऑक्यूपेशंस होते हैं जैसे ड्रिलर्स होते हैं, उनमें भी वाइट फिंगर्स जैसी चीज़ें देखी गई हैं। केमिकल एजेंट्स की बात करें अगर हम, तो जो ये केमिकल एजेंट्स होते हैं उनको आप या तो डायरेक्टली इनहेल कर सकते हो, सांस से अंदर चले गए, या तो आपकी स्किन पे लोकली गिर सकते हैं, और या तो आप उसको गलती से इंजेस्ट कर सकते हो, गलती से आप खा सकते हो। अब इनहेल में क्या क्या इनहेल कर सकते हो आप? गैसेस भी इनहेल कर सकते हो, डस्ट भी इनहेल कर सकते हो और मेटल्स भी इनहेल कर सकते हो। डस्ट में भी दो तरह की डस्ट होती हैं, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक। सिंपल भाषा में याद करना हो तो जो पेड़ पौधों से रिलेटेड होती हैं वो आपकी ऑर्गेनिक डस्ट हो जाएंगी। लोकली आपके शरीर पे काम करते वक्त केमिकल्स गिर सकते हैं, जैसे कि ऑयल्स वगैरह मशीन्स के ये सब गिर सकते हैं, या सॉल्वेंट्स डाई इंडस्ट्री में बेंजीन वगैरह ये सब आपके शरीर पे गिर सकते हैं। इंजेक्शंस में भी गलती से मेटल्स वगैरह आप इंजेस्ट कर सकते हो। ठीक, तो ये तो हो गया आपका एजेंट्स, जो कि आपको सात एजेंट के नाम याद रखने हैं और उसमें भी फिजिकल एजेंट के आपको ये नौ नाम याद रखने हैं। सवाल ये है कि भाई कैसे याद रखेंगे, ठीक, तो उसके लिए सिंपल सा निमोनिक है। अगर आपको पूछा जाता है कि occupationaldiseases के लिए आप बताओ कौन-कौन से एजेंट्स होते हैं, तो हम कैसे याद रखेंगे? हम अपने बचपन में जाएंगे जब हमने, अ, पीसीबी लिया था, यानी कि सीधी सी बात है यार, देखो तुमको ऑक्यूपेशन चाहिए था, तो एक बंदे को ऑक्यूपेशन चाहिए था तो उसने क्या किया, उसने ना 11th में पीसीबी ले लिया। That was, याद है फिजिक्स केमिस्ट्री बायो लिया था हमने, उस बंदे ने पीसीबी ले लिया। अब क्या हुआ, उसके मतलब का था नहीं, उससे हो नहीं पाया, तो भाई क्या हो गया, साइको हो गया। अब भाई साइको हो गया तो उसने डॉक्टरी वाक्टरी तो उसके बस की थी नहीं, तो भाई क्या बन गया, भाई मैकेनिक बन गया कि भाई हमसे ना हो रही डॉक्टरी, जो बन रहा है वो करेंगे, हम तो मैकेनिक बन गए। अब मैकेनिक बन गया तो ग्रीस ऑयल इन सब चीज़ों के उसको एक्सपोजर हुआ, तो क्या हो गया उसको, उसको डर्मल कैंसर हो गया। क्या क्या चीज़ें याद की हमने, ऑक्यूपेशन के लिए उसने पीसीबी लिया, पीसीबी लिया तो साइको हो गया, साइको हो गया तो मैकेनिक बन गया, मैकेनिक बन गया तो डर्मल कैंसर हो गया। इनसे हमारे वो सात एजेंट्स कैसे आएंगे, पीसीबी, फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल एजेंट, साइको तो साइको से साइकोलॉजिकल एजेंट, मैकेनिक से मैकेनिकल हजार्ड्स, डर्मल से ऑक्यूपेशनल डर्मेटोसिस, कैंसर से ऑक्यूपेशनल कैंसर्स। ठीक, तो ऐसे आप occupationaldiseases के वो सात पॉइंट याद कर सकते हैं। उसके अलावा ये सात पॉइंट के अलावा ये भी हमको याद करने में बहुत परेशानी होती है, ये जो फिजिकल एजेंट्स होते हैं, इनफैक्ट इन्यूमरेट में आ जाता है कई बार कि सिर्फ ये, आ, जो फिजिकल एजेंट्स हैं इनको आप इन्यूमरेट करो, तो ये कैसे याद रखेंगे, कैसे याद रखेंगे भाई? अपन जो, आ, लड़के होते हैं अब डॉक्टरी में तो घुस गए हैं, तो फिजिकली अगर देखा जाए, फिजिकली जो मेन होते हैं वो आपको कहाँ मिलेंगे? उनके दिमाग में दो ही चीज़ रहती है, या तो पढ़ाई या तो पिक्चर। तो फिजिकली मेन आपको या तो पीवीआर में मिलेंगे या तो सीएचएल में मिलेंगे। सीएचएल हॉस्पिटल होते हैं ना, तो ऐसे आप याद कर सकते हो फिजिकल एजेंट्स की फिजिकली मेन आपको या तो पीवीआर में मिलेंगे या तो आपको सीएचएल में मिलेंगे। अब ये इसका मतलब क्या है? मेन का मतलब है M E N, M for mechanical, E for electricity, N for noise. याद है ये सारे फिजिकल एजेंट्स हैं, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिसिटी, नॉइज। पीवीआर से क्या याद होगा? P for pressure, V for vibration and R for radiation. CHL से क्या याद होगा? C for cold, H for heat, L for light. तो ये आपके हो गए, कितने हो गए? तीन, तीन छः, तीन नौ। याद है ये नौ हमारे जो फिजिकल एजेंट्स थे ये वो हो गए। तो ऐसे आप याद कर सकते हो आपके occupationaldiseases के वो सात एजेंट्स और उसमें भी फिजिकल एजेंट्स के वो नौ पॉइंट्स। ठीक, तो ये हमारा हो गया कि क्या होते हैं ये सात एजेंट्स होते हैं, physical, chemical, biological, psychological, mechanical, occupational cancer, occupation dermatosis. और heat, I mean physical agent वाले भी हमने कर लिए, heat, cold, light, pressure, noise, radiation, mechanical, electricity और वाइब्रेशन। ठीक, अब हम एक एक चीज़ को समझते हैं। तो भाई शुरुआत करते हैं हम फिजिकल एजेंट्स में सबसे पहले हीट से। तो हीट का कौन से ऐसे ऑक्यूपेशंस होते हैं जहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी होती है? तो जैसे कि स्टील इंडस्ट्री और ग्लास इंडस्ट्रीज जो होती हैं या फिर माइंस जो होती हैं, वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। वहाँ काम करने वाले लोगों में कुछ बीमारियाँ या कुछ इंजरीज देखी जा सकती हैं। कौन-कौन सी? उनमें बर्न इंजरी देखी जा सकती है। अब हीट है तो बर्न तो हो गई। उसके अलावा ये पांच नाम याद रखना, heat syncope, heat cramp, heat hyperpyrexia, heat exhaustion और हीट स्ट्रोक। कैसे याद करोगे? मैं हमेशा बोलता हूँ ना, ग्रुप बना लो, दो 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 के ग्रुप बना लो। अब यहाँ पे देखो इंजरी है और सिंकोप है, दोनों में एन कॉमन है, तो आपका ये एन वाला ग्रुप हो गया, इंजरी का एन और सिंकोपी का एन। ठीक, उसके बाद हीट क्रैम्प और हीट हाइपरपायरेक्सिया में क्या याद रखोगे आप? ये देखो यहाँ भी आपका क्रैम्प का आर आ गया और यहाँ हाइपरपायरेक्सिया का आर आ गया, तो आपको आर से याद आ जाएगा क्रैम्प और पायरेक्सिया। उसके बाद एग्जॉशन और स्ट्रोक में क्या याद रखोगे? यहाँ देखो ये एस टी आपका आ गया एग्जॉशन में भी और ये एस टी आ गया आपका स्ट्रोक में भी, तो एस टी से आपको याद जाएगा एग्जॉशन और स्ट्रोक। तो ये छह हीट से रिलेटेड आपको पता होना चाहिए। एन वाला कौन सा था? इंजरी और सिंकोपे। और आर वाला कौन सा था? आर वाला था क्रैम्प और पायरेक्सिया।
एस टी वाला कौन सा था? एस टी वाला था एग्जॉशन और स्ट्रोक, ठीक। तो ये छह हीट से रिलेटेड आपको occupationaldiseases होती हैं। इनको भी थोड़ा सा जानकारी आपको होनी चाहिए। बर्न इंजरी में तो ठीक है भाई, जल जाएगा, उसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये आपको पता है। सिंकोप में क्या होता है, बहुत ज़्यादा जब गर्मी हो जाती है ना तो बंदा गर्मी की वजह से गिर जाता है, बेहोश हो जाता है, थोड़ा सा फेंटिंग अटैक आता है, लेकिन बाद में अपने आप ठीक हो जाता है, यानी कि सेल्फ रिकवरी होती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि देखो बहुत ज़्यादा गर्मी में बहुत देर खड़ा रहेगा तो वेसोडाइलेशन हो जाएगा, वेसोडाइलेशन हो जाएगा तो जो ब्लड है वो एकदम से लोअर लिम्स में बहुत देर तक में चला जाएगा, पूलिंग ऑफ ब्लड हो जाती है, इसकी वजह से कार्डियक फिलिंग इम्पेयर्ड हो जाती है, उस वजह से फेंटिंग अटैक आता है, ठीक। तो ये आपको जो हाइपरटेंशन वाले लोग होते हैं ना उनमें भी देखने मिलता है, एमसीक्यू ऐसा आ सकता है आपको, ठीक। हीट सिंकोप में याद करने वाली चीज़ें, फेंटिंग अटैक आ जाता है लेकिन सेल्फ रिकवरी होती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बहुत देर गर्मी में खड़े रहो, वेसोडाइलेशन हो जाएगा, पूलिंग ऑफ ब्लड हो जाएगी, इम्पैक्ट कार्डियक फिलिंग हो जाएगी, हाइपरटेंशन में देखने मिलेगा। कैसे ठीक करोगे इसको? तो भाई आप कुछ नहीं है, आप उसको ठंडी जगह पे ले जाके शिफ्ट कर दो, थोड़ी देर वहाँ पड़े रहने दो, अपने आप वो ठीक हो जाएगा। दैट is आपका हीट सिंकोप। उसके बाद आता है हीट क्रैम्प और हीट हाइपरपायरेक्सिया, याद किया था हमने, याद है? हीट क्रैम्प में क्या होता है? कब आपको बहुत सारा क्रैम्प होता है, याद है? आप जिम में बहुत सारा पसीना बहा के आते हो या खूब क्रिकेट खेल के आते थे हम, उसके बाद भयानक क्रैम्प आते थे हैम्स वगैरह में। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ना आपने बहुत सारा इलेक्ट्रोलाइट और सॉल्ट आपका लॉस हो जाता है खूब सारा खेलने कूदने में स्वेट के थ्रू। तो किसमें देखने मिलता है? एथलीट्स में ज़्यादातर आपको हीट क्रैम्प्स देखने मिलते हैं। क्यों? क्योंकि एक्सेसिव स्वेटिंग होती है उनमें ओवर एक्सर्शन की वजह से, और उस वजह से इलेक्ट्रोलाइट और सॉल्ट का लॉस हो जाता है, तब आपको हीट क्रैम्प देखने को मिलता है, जो हमने देखा है, हमको भी कई बार हुआ है। हीट हाइपरपायरेक्सिया में क्या होता है? हीट हाइपरपायरेक्सिया में होता है बॉडी जो होती है ना हीट को रेगुलेट नहीं कर पाती है, तो इम्पेयर्ड हीट रेगुलेशन हो जाता है। इसमें क्या होगा, टेम्परेचर आपकी बॉडी का 39 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है। इसमें याद रखना है एक्सेप्शंस कई होते हैं ना आपको साइंस में, इसमें भी आपको एक एक्सेप्शन देखने मिलेगा। यहाँ पे आपको स्वेटिंग तो मिलेगी, यहाँ पे एक्सेसिव स्वेटिंग होती है, मगर फिर भी आपकी जो स्किन है वो ड्राई होती है, हॉट होती है, ठीक। तो ड्राई हॉट स्किन मिलेगी डिस्पाइट ऑफ स्वेटिंग। तो ये एक एक्सेप्शन है, यहाँ पे याद रखना कि स्वेटिंग है उसके बाद भी ड्राई हॉट स्किन है, मॉइस्ट नहीं है।
नॉर्मली होता है अगर स्वेटिंग होती है तो मॉइस्ट स्किन देखने मिलती है, लेकिन यहाँ पे ड्राई हॉट स्किन है और टेम्परेचर 39 डिग्री सेंटीग्रेड है। ठीक, तो ये हो गया आपका हीट क्रैम्प और हीट हाइपरपायरेक्सिया। फिर सबसे इंपॉर्टेंट दो चीज़ आती हैं, दैट इज हीट एग्जॉशन और हीट स्ट्रोक। बहुत बार वाइवा में पूछा गया है, एमसीक्यूज भी इसी पे आते हैं। तो हीट एग्जॉशन क्यों होता है? वही कि भाई सॉल्ट वाटर इम्बैलेंस आपके शरीर में हो गया है तो हीट एग्जॉशन होता है। और इसके ट्रीटमेंट के लिए आप क्या करोगे, इसमें ट्रीटमेंट में आपको सॉल्ट वाटर इम्बैलेंस हुआ है तो सॉल्ट वाटर रिप्लेसमेंट कर दो, सिंपल। याद रखने वाली चीज़ कि इसमें स्वेटिंग प्रेजेंट होती है और इसीलिए इसमें स्किन आपको मॉइस्ट मिलेगी। भाई शरीर खूब पसीना छोड़ेगा तो मॉइस्ट स्किन मिलेगी। तो टेम्परेचर, बॉडी का टेम्परेचर 40.5 डिग्री से कम रहता है। ये हमने क्यों याद किया? क्योंकि इसके जस्ट ऑपोजिट चीज़ें आपको हीट स्ट्रोक में मिलेगी। क्या यहाँ पे बॉडी टेम्परेचर अगर 40.5 से कम है तो आपको हीट स्ट्रोक में बॉडी टेम्परेचर 40.5 से ज़्यादा है। यहाँ पे अगर स्वेटिंग प्रेजेंट है तो यहाँ पे हीट स्ट्रोक में स्वेटिंग एब्सेंट है, और क्योंकि स्वेटिंग एब्सेंट है इसीलिए आपको ड्राई हॉट स्किन मिलेगी। ठीक, किन किन वजहों से होता है? तो हीट एग्जॉशन जो है वो सॉल्ट वाटर इम्बैलेंस से होता है, जबकि जो हीट स्ट्रोक है वही फेलियर ऑफ हीट रेगुलेशन होगा। अब हीट रेगुलेशन आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप अपने शरीर के साथ क्या करेंगे, कोई ठंडी जगह पे शरीर को ले जाके फेंक दो तो वहाँ पे रैपिड कूलिंग हो जाएगी, सिंपल। अब ना कंफ्यूजन क्या होता है? कंफ्यूजन होता है कि भाई जब एमसीक्यू आता है ना तो उसमें दोनों ऑप्शन होते हैं, हीट एग्जॉशन भी होता है, हीट स्ट्रोक भी होता है। तो कैसे याद करेंगे? और ना इन तीन पॉइंट्स पे मुख्यतः एमसीक्यू आते हैं, बॉडी टेम्परेचर पे, और स्वेटिंग है कि नहीं है, और मॉइस्ट स्किन है कि ड्राई स्किन है। कैसे याद रखेंगे? तो स्ट्रोक, स्ट्रोक की स्पेलिंग क्या होती है? S T R O K E. तो S T is for sweat और रोक इज फॉर रोक। तो हीट स्ट्रोक में स्वेट को रोक देगा, यानी कि स्वेटिंग नहीं होगी। स्वेट को रोक देगा यानी स्वेटिंग नहीं होगी। बस इतना याद आ गया ना, बाकी सब याद आ जाएगा। क्योंकि स्वेटिंग नहीं होगी तो स्किन ड्राई और हॉट रहेगी, और ड्राई और हॉट स्किन है, स्वेटिंग नहीं हो रही है तो बट ऑब्वियसली टेम्परेचर किस में ज़्यादा होगा? हीट स्ट्रोक में, यानी 40.5 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा होगा। वहीं जो एग्जॉशन है उसमें स्वेटिंग हो रही है, स्वेटिंग हो रही है तो स्किन मॉइस्ट हो गई है, स्किन मॉइस्ट हो गई है तो 40.5 से कम रहेगा।
ऐसे आप याद रख सकते हो क्योंकि एमसीक्यू में यही चीज़ आती है। ठीक, तो हीट एग्जॉशन और हीट स्ट्रोक बहुत अच्छे से याद करना क्योंकि उस पर एमसीक्यू आते ही आते हैं और वाइवा में इन दोनों में डिफरेंस पूछा ही जाता है। ठीक, तो ये तो हमने देख लिया कि भाई हीट से कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं, burn injury, heat syncope, heat cramp, heat hyperpyrexia, heat exhaustion, heat stroke. Okay, तो फिजिकल एजेंट में पहला तो हमारा हो गया बहुत ज़्यादा गर्मी में जो लोग काम करते हैं उनमें क्या हो सकता है। अब बहुत ज़्यादा ठंड में जो लोग काम करते हैं, ऑक्यूपेशन जिनका बहुत ज़्यादा ठंड में काम करने से रिलेटेड है, उनमें क्या-क्या चीज़ें मिल सकती हैं। उनमें ना मुख्यतः तीन चीज़ें मिलती हैं। एक होता है ट्रेंच फुट, एक होता है फ्रॉस्ट बाइट, एक होता है चिलब्लेन्स या उसको पर्नियो भी कहते हैं। तो ट्रेंच फुट कब होता है? ट्रेंच फुट होता है जब बहुत ज़्यादा समय तक आपका पाँव ठंडे पानी में या बर्फ़ या स्नो में बहुत देर तक ऐसा डूबा रहे तो आपको ट्रेंच फुट हो जाता है। तो ये किस तरह की इंजरी है? ये वेट इंजरी है। इसमें होता क्या है, पाँव में स्वेलिंग आ जाती है, पेलनेस ऑफ फुट हो जाता है। कैसा दिखेगा? तो ट्रेंच फुट कुछ इस तरह का दिखता है। आपने देखा होगा ना, बहुत ज़्यादा समय तक आप गीले मोजे पहने रहते थे, बहुत समय तक फुटबॉल जब खेलते रहते थे बारिश के सीज़न में, तो नहीं पानी में एकदम भरे भरे पानी में फुटबॉल खेलते थे, जब मोजे उतारते थे तो ऐसे पाँव मिलते थे। तो this is actually trench foot, एकदम ऐसे सिकुड़न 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 वाले आपको इमेज मिल जाएगी। इमेज पे याद ध्यान देना, आपको आजकल एमसीक्यूज में आता है। उसके बाद है फ्रॉस्ट बाइट। फ्रॉस्ट बाइट में क्या होता है ना, बहुत ज़्यादा ही बर्फ़ में जब आप बहुत समय तक हाथ पांव डले रहें डले रहें तो क्या होता है, टिश्यू ही फ्रीज हो जाते हैं, यानी कि आइस क्रिस्टल्स बन जाते हैं टिश्यू में, उसको कहते हैं फ्रॉस्ट बाइट। आइस क्रिस्टल देखा है? आइस क्रिस्टल्स जो होते हैं वो फ्रॉस्ट, तो फ्रॉस्ट बाइट। अब ना यही फ्रॉस्ट बाइट की तीन अलग-अलग स्टेजेस होती हैं। शुरुआत में जो होती है फर्स्ट डिग्री जो होती है उसको फ्रॉस्ट निप कहते हैं, उसके बाद सेकंड डिग्री जो होती है उसको सुपरफिशियल फ्रॉस्ट बाइट, और थर्ड डिग्री जो होती है डीप फ्रॉस्ट बाइट। ये देखो, ये क्या है आपकी, ये है आपकी फ्रॉस्ट निप, हल्की सी लाल लाल बस हो गया। फ्रॉस्ट बाइट में ये देखो आपको ब्लिस्टर्स देखने मिल गए, और डीप फ्रॉस्ट बाइट में ये देखो आपको काला काला पड़ गया। इसको हम अगली स्लाइड में अच्छे से समझेंगे। अब ये फ्रॉस्ट बाइट हो गया है तो उसको ठीक कैसे करेंगे? कुछ नहीं करना है, आप रिवॉर्म कर दो करीब 42 डिग्री सेंटीग्रेड तक, करीब 20 से 30 मिनट तक। इसको याद कैसे करेंगे? आ, अपन सबने ना मैगी में क्या डालते हैं, ठंड में तो ठीक है, गर्मी वर्मी में भी हमको क्या चाहिए, मटर।
तो हम क्या करते हैं, फ्रोज़न मटर देखा है, तो हमारे पास फ्रोज़न मटर किसमें रहता है, फ्रिज में रहता है। तो अब इसको हमको डालना है तो हम क्या करते हैं, इसको पहले हम करते हैं इसको रिवॉर्म, यानी कि उबलते हुए पानी में डालते हैं, तो फ्रोज़न मटर एकदम फ्रेश हो जाते हैं। बस वही हमको फ्रॉस्ट बाइट के साथ करना है, हमको उसको रिवॉर्म करना है 42 डिग्री सेंटीग्रेड तक 20 से 30 मिनट के लिए। समझ गए? ये याद रखना, ये क्वेश्चन एमसीक्यू में आया है, इसीलिए नंबर्स को याद रखना है, ठीक। तीसरी तरह की इंजरी बहुत ज़्यादा ठंडे एनवायरनमेंट में काम करने से चिलब्लेन्स या पर्निया हो जाता है। ये आपको वेलवेट कलर की, रेडिश वेलवेट कलर की स्किन ऐसी मिल जाएगी, ठीक। थोड़ी सी जानकारी फ्रॉस्ट बाइट के लिए हम ले लें तो ये है आपका फ्रॉस्ट बाइट। तीन स्टेजेस या तीन डिग्रीज होती हैं उसकी। फर्स्ट डिग्री को फ्रॉस्ट निप कहते हैं, सेकंड डिग्री को सुपरफिशियल फ्रॉस्ट बाइट और थर्ड डिग्री को डीप फ्रॉस्ट बाइट कहते हैं। तो फ्रॉस्ट निप में कुछ नहीं होता है, देखो आपको यहाँ पे दिख रहा है बस हल्का हल्का सा लाल लाल हो जाएगा, ये आपको फ्रॉस्ट निप दिख रहा है, ज़्यादा कुछ नहीं होता है। यहाँ लिखा हुआ देखो हाईलाइट किया है कि भाई कोल्ड फीलिंग होती है और साथ में नंबनेस आपको जहाँ जहाँ लाल है वहाँ पे नंबनेस आपको मिलती है, बस उससे ज़्यादा कुछ नहीं है, बहुत ज़्यादा कुछ टेंशन वाली बात नहीं है। सुपरफिशियल फ्रॉस्ट बाइट जो होता है ना, इसमें यहाँ पे देखो आपको ब्लिस्टर्स बन जाते हैं, तो ये आपको आपको ब्लिस्टर्स मिलेंगे, हाईलाइट है, फ्लूइड फिल्ड ब्लिस्टर्स आपको सुपरफिशियल फ्रॉस्ट बाइट में मिलते हैं। तो जब भी आपको फ्लूइड फिल्ड ब्लिस्टर्स मिले और हिस्ट्री में दिया हो बहुत ठंडी एनवायरनमेंट में उसको एक्सपोजर हुआ था, तो सीधा लगा देना फ्रॉस्ट बाइट ही रहेगा। अगर सुपरफिशियल और डीप ऑप्शन दिया है तो सुपरफिशियल रहेगा। जो डीप फ्रॉस्ट बाइट होता है इसमें देखो पूरा नीचे तक चला गया, एपिडर्मिस, डर्मिस और सबक्यूटेनियस टिश्यू तक चला गया। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ एपिडर्मिस और डर्मिस तक ही गया था। तो यहाँ पे क्या होता है, आप देखोगे सुपरफिशियल डीप फ्रॉस्ट बाइट में जिस जो भी एरिया होता है वो एकदम काला पड़ जाता है और हार्ड हो जाता है। हाईलाइटेड पार्ट दिखा, और आपको यहाँ पे दिख भी रहा है एकदम काला पड़ जाता है और हार्ड हो जाता है। तो अगर आपको ऐसी फोटो देखे तो आप समझ जाना कि ये डीप फ्रॉस्ट बाइट है। जब भी आपको हिस्ट्री में दिया हो कि भाई बर्फ़ में बहुत देर दबा रह गया था और हाथ काला पड़ गया या उंगलियां काली पड़ गई, हार्ड हो गया है, तो डीप फ्रॉस्ट बाइट उसका आंसर रहेगा। तो समझ गए ये तीन चीज़ें फ्रॉस्ट बाइट में, frost nip, superficial frost bite और डीप फ्रॉस्ट बाइट, ठीक। तो हमारा फिजिकल एजेंट में सेकंड भी हो गया, दैट इज कोल्ड वाला। कोल्ड में हमने ट्रेंच फुट समझ लिया, फ्रॉस्ट बाइट में frost nip, superficial frost bite और deep frost deep frost bite समझ लिया, और चिलब्लेन और पर्नियो की भी इमेज हमने देख ली। ओके, उसके बाद ना फिजिकल में ही आपके कुछ और थे, जैसे कि लाइट। अब लाइट में बहुत ज़्यादा लाइट और बहुत कम लाइट, दोनों में ही, दोनों ही एनवायरनमेंट में आपको पंगा हो सकता है। एक्सेसिव ग्लेयर, जैसे कि जो जैसे वेल्डिंग वेल्डिंग करते हैं या जो कि बहुत ज़्यादा लाइट में काम करते हैं उनमें पंगा हो सकता है, या पुअर इल्यूमिनेशन जो होता है जैसे कि माइंस वगैरह में जो काम करते हैं उनमें भी। तो क्या हो सकता है, ऑक्यूपेशनल कैटरैक्ट हो सकता है या माइनस निस्टैगमस हो सकता है। माइनस निस्टैगमस में आपको एमसीक्यू भी आया हुआ है। उसके बाद अगला जो फिजिकल एजेंट होता है दैट इज प्रेशर. प्रेशर में एयर एम्बोलिज्म भी हो सकता है और केसन्स डिजीज भी हो सकता है। ये केसन्स डिजीज पे ना हम अलग से वीडियो बनाएंगे क्योंकि इस पे अलग से शॉर्ट नोट आता है, तो इसका अलग वीडियो हम बनाएंगे, उसको देख लीजिएगा। नॉइस, नॉइस बहुत ज़्यादा नॉइजी एनवायरनमेंट है तो ऑडिटरी इफेक्ट में हियरिंग लॉस वगैरह हो सकता है। नॉन ऑडिटरी इफेक्ट में तो बहुत सारे हैं, इंटरफेरेंस विद कम्युनिकेशन और भी बहुत सारे हैं। तो ऑक्यूपेशनल डेफनेस भी हो सकती है बहुत ज़्यादा नॉइजी एनवायरनमेंट में कोई काम करता है तो। नॉइज़ वाला जो पार्ट है ना, जब हम एनवायरनमेंट वाला चैप्टर पढ़ेंगे ना तब हम उसमें नॉइज़ अलग से पढ़ेंगे और फिर नॉइज़ पॉल्यूशन में ये सारी चीज़ें देखेंगे, ठीक। तो फिजिकल में हमने क्या क्या देख लिया, हीट देख लिया, कोल्ड देख लिया, लाइट देख लिया, प्रेशर देख लिया, नॉइज़ देख लिया। फिर आता है रेडिएशन। रेडिएशन में याद रखना अल्ट्रावायलेट रेडिएशन में वेल्डर्स फ्लैश इसका बहुत अच्छा एग्जांपल है। आप हम देखते हैं कि भाई वेल्डिंग जो लोग करते हैं तो हम बोलते हैं कि भाई लाइट से रिलेटेड है, हमने अभी पीछे कहा था, लेकिन याद रखना जो वेल्डर्स करते हैं उनमें अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से यूवी रेज से वो एक्सपोजर होता है और इसीलिए वेल्डर्स फ्लैश का जो आंसर होगा वो यूवी रेडिएशन का एक्सपोजर होगा, याद रखना, ठीक है। उसके अलावा आयोनाइजिंग रेडिएशन जैसे कि एक्सरेज वगैरह से ज़्यादा एक्सपोजर होता है तो स्टेरिलिटी देखने मिलती है। ये भी हम एक्चुअली रेडिएशन जो है ये एनवायरनमेंट वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, वहाँ पे ही दिया हुआ है कि मैक्सिमम परमिसिबल लिमिट रेडिएशन की कितनी होती है, तो फाइव रैम पर ईयर। क्या क्या बीमारियाँ होती हैं जो रेडिएशन से रिलेटेड एक्सपोजर होता है या रेडिएशन से रिलेटेड जगहों पे काम करते हैं उनमें उनमें कैंसर्स देखने मिलता है, ल्यूकीमिया देखने मिलता है, एप्लास्टिक एनीमिया और भी बहुत सारी चीज़ें देखने मिलती हैं। तो फिजिकल में अगला क्या आता है, मैकेनिकल फैक्टर्स, जैसे कि उनमें इंजरीज हो सकती हैं, एक्सीडेंट्स हो सकते हैं। उसके अलावा फिजिकल में इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड जो लोग काम करते हैं उनमें बर्न्स वगैरह देखने मिलता है। एक और इम्पॉर्टेंट ऑक्यूपेशन होता है और उसका एक साइड इफेक्ट या बीमारी होती है, उसमें ना वाइब्रेशन होता है, इसको हम कई बार भूल जाते हैं। जैसे जो कि ड्रिलर्स, ड्रिलर्स देखे हैं हमने, आधे से ज़्यादा काम उनका वाइब्रेशन से रिलेटेड होता है, हाथ एकदम वाइब्रेट पूरे टाइम में करते रहते हैं, तो उनमें ना ये वाइट फिंगर्स मिलती हैं। ये होता क्या है, जब बहुत प्रोलॉन्ग एक्सपोजर हो जाता है ना वाइब्रेशन का, तो जो स्पेशल ब्लड वेसल्स हो जाती हैं बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव हो जाती है स्पाज्म की, और इसीलिए आपको ये जो वाइट फिंगर्स मिलेंगी ये आपको किस में मिलेंगी, ड्रिलर्स में। तो वाइट फिंगर्स किस ऑक्यूपेशन या किस फिजिकल एजेंट से रिलेटेड है, ये एमसीक्यू आता है, तो वाइब्रेशन, ठीक।
तो ये तो हो गए आपके फिजिकल एजेंट्स। अब आते हैं हम केमिकल एजेंट्स पे। केमिकल एजेंट्स जो हैं वो ना तीन चीज़ों से आपके अंदर जा सकते हैं। या तो आप डायरेक्टली उनको इनहेल कर सकते हो, सांस से अंदर चले जाएंगे, या तो आपके शरीर पे गिर सकते हैं लोकली, या तो आप गलती से उसको खाने के द्वारा इंजेस्ट कर सकते हो। कौन-कौन से हैं तो हम बात करेंगे भाई इनहेल, हम गैस को भी इनहेल कर सकते हैं, डस्ट को भी इनहेल कर सकते हैं और मेटल्स को भी इनहेल कर सकते हैं। गैसेस कहाँ पे, जैसे कोल गैस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट होते हैं वहाँ पे हम गैसेस को इनहेल कर सकते हैं, जैसे कि हाइड्रोजन सल्फाइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और अमोनिया, इनको इनहेल कर सकते हैं। डस्ट, डस्ट को इनहेल करने से क्या होता है, नीमोकोनियोसिस। ये याद रखना कि इस पे अलग से आपको शॉर्ट नोट आता है और इसीलिए हमको शॉर्ट नोट भी आता है, इनफैक्ट इस पे लॉन्ग क्वेश्चन भी आता है, इसलिए इसको हम अलग से एक वीडियो में कवर करने वाले हैं। ठीक, अब डस्ट जो है ये कौन-कौन से इंडस्ट्रीज या कौन से ऑक्यूपेशन में ज़्यादातर देखने मिलता है? टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ में जहाँ पे बिसिनोसिस वगैरह हो सकता है, वुड इंडस्ट्रीज़ हैं जहाँ पे फार्मर्स लंग, बैगसोसिस वगैरह बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, फार्मर्स हैं वहाँ पे भी फार्मर्स लंग वगैरह हो सकता है। तो इन सारे ऑक्यूपेशन में है। अब यहाँ पे ना दो तरह की डस्ट होती है आपकी, इनऑर्गेनिक डस्ट और ऑर्गेनिक डस्ट, है ना। ऑर्गेनिक फूड है, ऑर्गेनिक फूड है मतलब क्या होता है, जहाँ भी ऑर्गेनिक डस्ट का नाम याद आए ना, मतलब समझ जाना प्लांट से रिलेटेड जितनी भी डस्ट होंगी वो ऑर्गेनिक डस्ट होंगी, उसके अलावा सब इनऑर्गेनिक। तो प्लांट से रिलेटेड जैसे कि केन फाइबर, शुगर केन के जो फाइबर्स होते हैं उससे क्या होता है, बैगसोसिस होता है। कॉटन डस्ट से रिलेटेड जो छोटे-छोटे डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उससे क्या होता है, उससे बिसिनोसिस होता है। टबैको की डस्ट से ज़्यादा एक्सपोजर हो जाए तो टबैकोसिस, या हे डस्ट या ग्रेन डस्ट, वो फार्मर्स नहीं आपने चारा वगैरह देखा था तो उनसे ज़्यादा एक्सपोजर हो जाए तो फार्मर्स लंग होता है। उसके अलावा एंथ्रेकोसिस, कोल डस्ट, जो लोग कोल माइंस में काम करते हैं उन लोगों को कोल डस्ट से जो एक्सपोजर होता है उनमें एंथ्रेकोसिस, सिलिका से सिलिकोसिस, एस्बेस्टस की डस्ट से एस्बेस्टोसिस और आयरन डस्ट से सिडरोसिस। इसको हम अलग से न्यूमोकोनियोसिस में बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं। और मेटल से रिलेटेड कौन-कौन से मेटल्स गलती से आप इनहेल कर सकते हो, तो लेड, मरकरी, आर्सेनिक इंडस्ट्री में काम करते हैं तो वहाँ छोटे-छोटे कण हवा में उड़ते रहते हैं तो आप इनहेल कर सकते हो। अब ना यहाँ पे कुछ नाम हैं उनको भी याद करना, हालांकि न्यूमोकोनियोसिस में हम करेंगे फिर भी यहाँ देख लेते हैं। एंथ्रेको, देखो सिलिकोसिस तो पता है सिलिका डस्ट से, एस्बेस्टोसिस भी पता है एस्बेस्टस से, टबैकोसिस भी पता है टबैकोसिस, फार्मर्स लंग भी पता है हे डस्ट से, इनमें तो कोई पंगा नहीं है। हम फंसते हैं सिडरोसिस, बैगसोसिस और बेसिनोसिस, और उसमें भी बैगसोसिस और बेसिनोसिस में बहुत कंफ्यूजन होता है। पहले तो हम सिडरोसिस और आयरन देख लें, तो यहाँ देखो आयरो और ईरो तुमको मिल जाएगा, आयरो और ईरो। तो आयरन, तो आयरन क्या है? सिड्रोसिस, ठीक। तो यहाँ पे ये याद रखना, E R O I R O ये दोनों कॉमन है आयरन और सिड्रोसिस में। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बैगसोसिस और बिसिनोसिस, इसको कैसे याद करेंगे? और इन दोनों में कंफ्यूजन हो जाता है। कई बार आप बैगसोसिस को कॉटन से बोल देते हो और बिसिनोसिस को केन फाइबर से। नहीं, ऐसे नहीं करना है। कैसे याद करेंगे? बैगसोसिस, बैगसोसिस किससे होता है? ये देखो G A, G A, G A for गन्ना। गन्ना को इंग्लिश में क्या कहते हैं? गन्ना को इंग्लिश में कहते हैं शुगर केन। तो बैगसोसिस किससे होता है? केन फाइबर से। समझ गए? बैगसोसिस में आपको जी ए दिख रहा है, जी ए स्टैंड्स फॉर गन्ना, गन्ना का मतलब शुगर केन, तो यही केन फाइबर से आपका बैगसोसिस होता है, ठीक। उसके बाद आता है बिसिनोसिस। तो ये बिसिनोसिस, तो बिसी, सी प्रोनाउंसिएशन में सी आ रहा है, तो सी से क्या हो गया? सी से हो गया कॉटन। तो बिसिनोसिस, सीनोसिस से कॉटन, याद रहेगा। तो ये दो चीज में कंफ्यूजन होता है, तो इनको अच्छे से याद रखिएगा, ठीक। तो ये तो हो गया केमिकल एजेंट्स में इनहेलेशन। इनहेलेशन में हमने पढ़ लिया गैसेस, डस्ट और मेटल्स। उसके बाद लोकली आपके शरीर पे भी गिर सकता है, जैसे कि केमिकल्स गिर सकते हैं आपके शरीर पे, तो पेस्टिसाइड्स या मशीन ऑयल्स होते हैं वो आपके शरीर पे गिर जाएं तो आपको इंजरी हो सकती है, या आपको ऑक्यूपेशनल डिजीज। सॉल्वेंट्स जो कि डाई इंडस्ट्री में काम करते हैं तो बेंजीन वगैरह आपके शरीर पे गिर जाए या एल्कलाइज आपके शरीर पे गिर जाए तो डर्मेटाइटिस हो सकता है। गलती से आप खाने में के साथ इंजेस्ट कर सकते हो, वो लोग जो लेड, मर्करी या आर्सेनिक इंडस्ट्रीज में काम करते हैं तो गलती से खाने आने में बूंद बूंद गिर जाए तो आप खाने के साथ इंजेस्ट कर सकते हो। तो ये तो थे आपके second agents, that was chemical agents. उसमें हमने पढ़ लिया इनहेलेशन, इनहेलेशन में गैस, डस्ट, मेटल्स, डस्ट में भी हमने इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक पढ़ ली। लोकल्स में हमने केमिकल और सॉल्वेंट्स देख लिए और इंजेक्शन में भी हमने देख लिया। तो ये हो गया हमारा केमिकल एजेंट्स। फिर आते हैं बायोलॉजिकल एजेंट्स। बायो मतलब, बायो मतलब जिंदा, और जिंदा कौन है? जानवर या पेड़ पौधे। तो बायोलॉजिकल जहाँ पे भी याद आए बायोलॉजिकल एजेंट्स, यानी कि वो लोग जो एग्रीकल्चरल वर्कर्स होते हैं, यानी कि किसान लोग, उन लोगों में कुछ बीमारियां मिल सकती हैं, या वो जो एनिमल हैंडलर्स होते हैं या एनिमल प्रोडक्ट्स को हैंडल करते हैं, उनमें हमको बायोलॉजिकल एजेंट से होने वाली बीमारियां मिलती हैं। कौन कौन सी मिलेंगी? हमको ब्रूसेलोसिस मिल सकता है, लेप्टोस्पायरोसिस मिलता है, एक्टिनोमाइकोसिस मिल सकता है, ब्रूसलोसिस, ये सारी चीज़ें एक्चुअली हम किस में पढ़ने वाले हैं, ये हम ना एनवायरनमेंट वाले चैप्टर में जूनोटिक डिजीजेज आएंगी तो आ, उसमें भी पढ़ेंगे। इनफैक्ट कम्युनिकेबल डिजीजेज में भी जूनोटिक डिजीजेज आएंगी या जूनोसिस आएगा, हम वहाँ भी इसको पढ़ेंगे अच्छे से। अभी ब्रूसेलोसिस याद रख लेना। ब्रूसेलोसिस एक्चुअली मैंने कैसे याद किया था, B for brucellosis, B for buffalo, और लेप्ट से हमने याद किया था L E F T lept, R A T rat, lept rat lept rat lept rat, तो लेप्टोस्पायरोसिस रैट से होता है। ये हम वहाँ पे जूनोटिक जूनोसिस में अच्छे से करेंगे। उसके अलावा बर्ड फैंसियर्स लंग होता है, जो चिड़िया वगैरह होती हैं उनकी जो पॉटीज़ होती हैं तो उनकी पॉटी से हमको बर्ड फैंसियर्स लंग हो सकता है। तो वही एनिमल हैंडलर्स में बर्ड फैंसियर्स लंग भी आपको मिलेगा। ठीक, तो बायोलॉजिकल एजेंट्स किन में मिलेगा, एग्रीकल्चर वर्कर्स या एनिमल हैंडलर्स में। उसके एग्जाम्पल के तौर पे ब्रूसलोसिस, लेप्टोस्पायरोसिस, एक्टिनोमाइकोसिस या बर्ड फैंसियर्स लंग होगा। ठीक, तो ये हो गया आपका थर्ड एजेंट। फिर फोर्थ एजेंट भी होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है इनफैक्ट ये साइकोलॉजिकल एजेंट्स। ये क्या होता है, ऐसे वर्कर्स जो अपने काम को अडॉप्ट नहीं कर पाते हैं, यानी कि उनने नया नया काम ज्वाइन किया लेकिन उनको मज़ा नहीं आ रहा है, वहाँ पे अडॉप्ट नहीं कर पाए वो वर्क प्लेस एनवायरनमेंट को, तो बहुत पंगे होते हैं उनके साथ। क्या क्या हो सकता है ऑक्यूपेशनल डिजीज़ के नाम पे? सिकनेस एब्सेंटिज्म बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, इस पे अलग से शॉर्ट नोट भी आता है। इन जनरल इसको हम अलग से वीडियो करने वाले हैं। सिकनेस एब्सेंटिज्म होता क्या है, हम ना छुट्टी मार देते हैं बहाने बना के। क्यों? क्योंकि यार देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि वर्क प्लेस एनवायरनमेंट में अडॉप्ट नहीं कर पाया, उसका मन नहीं लगेगा काम पे जाने में, तरह तरह के बहाने बना के वो छुट्टी मारेगा। तो बीमारी का बहाना बना के एब्सेंटिज्म, सिकनेस एब्सेंटिज्म, छुट्टियां मारेगा, वो काम पे नहीं जाएगा क्योंकि उसको मज़ा नहीं आ रहा है। उसके अलावा और क्या क्या हो सकता है, स्ट्रेस हो सकता है उसको, उसकी वजह से उसके पास हाइपरटेंशन भी हो सकता है, पेप्टिक अल्सर भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, क्योंकि वो अपना काम अच्छे से नहीं कर पा रहा। उसके अलावा क्योंकि अडॉप्ट नहीं कर पाया अपने वर्क प्लेस एनवायरनमेंट को, तो माल एडजस्टमेंट भी हो सकता है, डिप्रेशन में भी जा सकता है, ड्रग अब्यूज़ या ड्रग एडिक्शन की तरफ भी जा सकता है। ये सारे के सारे आपको साइकोलॉजिकल एजेंट्स के तौर पे मिलेंगे कि अगर अपने वर्क प्लेस को अडॉप्ट नहीं कर पाया तो ये सारे पंगे उसको मिलेंगे। ठीक, उसके बाद आता है पांचवें नंबर पे मैकेनिकल हजार्ड्स। मैकेनिकल हजार्ड्स में जो हैवी मशीनरीज वगैरह होती है ना, उनसे एक्सीडेंटल इंजरीज हो सकती हैं। ठीक, उसके बाद आता है ऑक्यूपेशनल कैंसर्स, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पे अलग से क्वेश्चन आता है, शॉर्ट नोट आता है, तो इसको भी हम अलग से एक वीडियो में करने वाले हैं आगे चल के। ऑक्यूपेशनल कैंसर्स को अभी के लिए आपको नाम याद रखने, चार बहुत इंपॉर्टेंट नाम ऑक्यूपेशनल कैंसर्स में, skin cancer, lung cancer, bladder cancer, leukaemia. इनको अच्छे से हम अलग से वीडियो में करेंगे। मोस्ट कॉमन कौन सा होता है? स्किन कैंसर होता है, याद रखना।
उसके बाद ऑक्यूपेशनल डर्मेटोसिस में ऑक्यूपेशनल डर्मेटाइटिस भी हो सकता है और एक्जिमा भी हो सकता है। तो ये हो गए आपके सात एजेंट्स और उनसे होने वाली occupationaldiseases. तो इतने तो आपको पता होना चाहिए पूरा क्लासिफिकेशन occupationaldiseases का। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो occupationaldiseases पे आपको शॉर्ट नोट पूछ लिया जाता है, या फिर आपको बोल दिया जाता है भाई क्लासिफाई करो occupationaldiseases को, या आपको अलग से बोल दिया जाता है कि भाई फिजिकल एजेंट्स बताओ occupationaldiseases के या occupationalhazards के। तो थ्योरी एग्जाम में तो इस तरह के सवाल आपको आते हैं, शॉर्ट नोट या वेरी शॉर्ट नोट में आपको इन्यूमरेट आ जाता है। ठीक, अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कि भाई occupationaldiseases को डिफाइन करो, तो आपसे डिफाइन करते आना चाहिए। उसके बाद एक और वाइवा का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि क्लासिफाई करो occupationaldiseases को, तो ये पहले तो ये सात पॉइंट आपको पता होने चाहिए। और उसके बाद एक और क्वेश्चन आपसे बोला जाता है वाइवा में कि भाई फिजिकल एजेंट्स को क्लासिफाई करो, तो ये भी आपको करते आना चाहिए। वाइवा में आपसे हीट से रिलेटेड आपसे पूछे जाते हैं, फिजिकल एजेंट में भी हीट से रिलेटेड कौन-कौन सी चीज़ें होंगी occupationaldisease में, तो आपको एटलीस्ट ये पांच नाम तो heat syncope, heat cramp, heat hyperpyrexia, exhaustion और स्ट्रोक तो पता होना चाहिए, क्योंकि बर्न तो आपको याद ही रहता है। वाइवा में आपसे ना एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पूछी जाती है, दैट इज हीट एग्जॉशन और हीट स्ट्रोक के बीच में डिफरेंस बताओ, ये आपसे बनना चाहिए वाइवा के लिए। ठीक, वाइवा में आपसे कोल्ड से रिलेटेड पूछ लिया जाता है कि भाई कोल्ड से रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें होती हैं, तो ट्रेंच फुट, फ्रॉस्ट बाइट और चिलब्लेन्स, ये नाम ही याद नहीं होते हैं, तो इन नाम को तो वाइवा के लिए याद रखना ही। ठीक, उसके बाद माइनस निस्टैग्मस आपसे वाइवा में पूछा जाता है, और केसन्स डिजीज तो अलग से एमसीक्यू, अ, क्वेश्चन है ही, तो ये भी दोनों चीज़ें आपसे वाइवा में पूछी जाती हैं कि माइनस निस्टैग्मस किसमें, तो जब पुअर इल्यूमिनेशन होता है तब। वेल्डर्स फ्लैश एक वाइवा का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किससे रिलेटेड है, रेडिएशन से। और वाइट फिंगर्स आपका वाइवा से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वाइट वाइब्रेशन, तो डब्ल्यू में आपको दो वी दिख रहे हैं। उसके बाद आपसे वाइवा में बहुत इंपॉर्टेंट है डस्ट या नीमोकोनियोसिस, अलग से तो हम इस पे वीडियो करेंगे ही। और इनऑर्गेनिक डस्ट क्या होती है, ऑर्गेनिक डस्ट क्या होती है, ये आपसे वाइवा में पूछा जाता है, और उनसे होने वाली बीमारियां। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ ना जो इसमें कंफ्यूज होते हैं, बैगोसोसिस और बिसिनोसिस वाइवा में पूछ लिया जाता है किन किन से होता है। हालांकि नीमोकोनियोसिस में हम अलग से पढ़ेंगे, पर यहाँ भी, भी याद रहना चाहिए। ठीक, उसके अलावा सिकनेस एब्सेंटिज्म बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वाइवा के लिए, अलग से टॉपिक हम इस पे वीडियो करने वाले हैं तो वो बहुत अच्छे से हम उसमें डिस्कस कर लेंगे। ऑक्यूपेशनल कैंसर्स पे भी वाइवा में पूछ लिया जाता है, चार नाम बताओ और उसमें भी मोस्ट कॉमन बताओ, ठीक। तो ये तो हो गया थ्योरी और वाइवा। आखिरी में हम बात करेंगे कि एमसीक्यूज कौन-कौन से आते हैं occupationaldiseases पे। तो जितने भी हमको अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे ना हमारे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी एमसीक्यूज आए हैं अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में। तो एक एमसीक्यू आपको हीट क्रैम्प में आया हुआ है कि भाई किससे होता है, तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रोलाइट से होता है। उसके अलावा एक एमसीक्यू हमको हीट एग्जॉशन और हीट स्ट्रोक में कई बार एमसीक्यू आए हैं हुए हैं, तो हमको इस पे आता है 40.5 से कम किस में मिलता है, 40.5 से ज़्यादा किस में मिलता है। एमसीक्यू हमको ये आता है स्वेटिंग किस में मिलती है और किस में नहीं मिलती है, और जो आ सकता है वो ड्राई स्किन और मॉइस्ट स्किन किस किस में मिलती है। तो ये सभी एमसीक्यू आते हैं हीट एग्जॉशन हीट स्ट्रोक में। कोल्ड से रिलेटेड भी एमसीक्यू बहुत आया हुआ है। ट्रेंच फुट की आपको या तो इमेज दे देंगे, या तो फ्रॉस्ट बाइट की आपको इमेज दे देंगे, या तो चिल ब्लेंड की आपको इमेज दे देंगे, या फिर आपसे बोल दिया जाएगा कोल्ड से रिलेटेड कौन-कौन सी इंजरी होती हैं, तो ट्रेंच फुट, फ्रॉस्ट बाइट और चिलब्लेन्स या पर्नियो। पर्नियो पे भी अलग से एमसीक्यू आया हुआ है इस नाम पे। उसके अलावा आपको एमसीक्यू एक ये भी आया था कि कैसे ठीक करोगे फ्रॉस्ट बाइट पे, तो ये नंबर याद होना चाहिए 42 डिग्री सेंटीग्रेड तक 20 से 30 मिनट तक आप इसको गर्म करोगे या गर्मी में रखोगे, ठीक। उसके अलावा आपको एमसीक्यू आया हुआ है माइनस निस्टैग्मस से, तो वो लाइट से रिलेटेड है। उसके अलावा आपको एमसीक्यू आया हुआ है वेल्डर्स फ्लैश से, तो वो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से है। एक एमसीक्यू आपको ये भी आया था कि रेडिएशन की मैक्सिमम लिमिट कितनी होती है, तो 5 रैम पर ईयर तक आपको अलाउड है। उसके अलावा वाइट फिंगर्स पे भी एमसीक्यू आया हुआ है, तो वो वाइब्रेशन से रिलेटेड है, ठीक। केमिकल एजेंट्स में आपसे पूछा गया है कि डस्ट किस में आती है, तो केमिकल एजेंट्स में आती हैं, ये भी आपको एक एमसीक्यू आया था। उसके अलावा बर्ड फैंसियर्स लंग, इस पे भी आपको एमसीक्यू आया था, तो एवियन बर्ड या बर्ड ड्रॉपिंग से। बायोलॉजिकल एजेंट पे भी आया था आपको कि ब्रूसेलोसिस किससे होता है, तो बायोलॉजिकल एजेंट से होता है, इस पे भी आपको एमसीक्यू आया हुआ है। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको occupationaldiseases में पता ही होनी चाहिए। Thank you.